नमस्कार, स्वागत है आपका Navtej TV में और मैं हूं आपके साथ दिव्या शेखावत। बड़ी खबर तो ये है, राजस्थान में आज की तीन बड़े चेहरे, तीन बड़े दिग्गज नेता कांग्रेस को छोड़कर BJP में चले गए और जाहिर सी बात है इसको लेकर कांग्रेस में हलचल भी तेज हो गई। बड़े नामों की बात करें तो सबसे पहले बड़ा नाम आता है ज्योति खंडेलवाल का। ज्योति खंडेलवाल ने आज BJP का था, दामन थाम लिया है। ज्योति खंडेलवाल की बात करें तो वो कांग्रेस का एक बड़ा और चर्चित नाम मानी जाती हैं। जयपुर से पूर्व मेयर भी वो रही हैं। इसके साथ ही आज उन्होंने कांग्रेस को अलविदा कह दिया है और साथ ही साथ बीजेपी ज्वाइन कर ली है। BJP में शामिल नए चेहरे ज्योति खंडेलवाल से हमारे संवाददाता उमंग माथुर ने खास बातचीत की।
की पूर्व महापौर ज्योति खंडेलवाल हमारे साथ में यहाँ पर मौजूद हैं। वैश्य समाज का एक बहुत बड़ा चेहरा माना जाता है। किशनपोल विधानसभा सीट से सीट ये मांग रही थी, लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस द्वारा उपेक्षित करने के बाद में आज एक बहुत बड़ी दिग्गज नेता ने आज कांग्रेस का दामन छोड़ दिया है। ज्योति जी, आपसे जानना चाहेंगे क्या प्रमुख वजह रही?
देखिए, लगातार पार्टी में कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की जो पूरी निष्ठा और ईमानदारी से काम करते हैं उनकी उपेक्षा होती रही। जो समर्पित भाव से पार्टी की मजबूती के लिए काम करते हैं उन्हें इग्नोरेंस और सब कुछ ये आला कमान कमज़ोर नेतृत्व जो है वो देखता रहा, लेकिन वो एक्शन नहीं कर पाए, कॉम्प्रोमाइज़ की स्थिति में रहो। तो ऐसे कमज़ोर नेतृत्व के साथ पार्टी हमेशा दिशाहीन हो जाती है। और यहाँ पर जो है हम देखते हैं आदरणीय नरेंद्र मोदी जी जैसा एक मजबूत नेतृत्व है जो कांग्रेस, जो कार्यकर्ताओं की भी हौसला अफजाई करते हैं और देश को भी पूरे विश्व के पटल के सामने एक मजबूत देश के रूप में रखने का काम करते हैं। तो इसी, इसी भावना के साथ मैंने इस पार्टी को ज्वाइन किया।
मैम, कई मरतबा आपको सचिन पायलट साहब के साथ भी देखा गया, उनके गुट का भी आपको माना जाता है, क्या उनकी तरफ से कोई बात सामने नहीं आई?
देखिए, मैं कांग्रेस के लिए मैंने एज ए मेयर जब रही हूँ तब से लेकर के, पार्षद से लेकर के, मैंने पार्षद से वहाँ पे अपनी गतिविधियाँ शुरू की थी, तो तब से लेकर के मैंने अब तक, और यही नहीं मेरा परिवार उसके पहले से भी कांग्रेस का रहा है, तो हमने हमेशा निष्ठा और ईमानदारी से काम किया है और हमेशा उसके साथ जुड़े रहे हैं। लेकिन जब लगातार आप अपनी इग्नोरेंस देखते हैं, लगातार आप देखते हैं कि यहाँ पे कार्यकर्ताओं की कोई सुनवाई नहीं है, तो फिर अपने आप को हमेशा पीड़ित और पीड़ित महसूस करते हैं और वही भावना मेरे अंदर भी है।
किशनपोल विधानसभा सीट को होल्ड पे रखा हुआ है, क्या लगता है आपको?
देखिए, मैंने पार्टी को परिवार के रूप में मैंने ज्वाइन कर लिया है। अब ये नेतृत्व के, ये नेतृत्व को तय करना है कि वो मेरी क्षमताओं का किस तरीके से उपयोग करता है पार्टी की मजबूती के लिए, देश को आगे ले जाने के लिए, पार्टी को आगे ले जाने के लिए किस तरीके से मेरे को वो मुझे जिम्मेदारी देता है, वो जो भी जिम्मेदारी मुझे देगा मैं पूरी निष्ठा और ईमानदारी से उसको निभाऊंगी।
ये थी हमारे साथ पूर्व मेयर ज्योति खंडेलवाल। इनका साफ तौर पर कहना है कि जिस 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 प्रकार से लगातार उपेक्षा यहाँ पर हो रही थी स्थानीय कार्यकर्ताओं की, उससे नाराज़ होकर कहीं ना कहीं पूर्व मेयर ज्योति खंडेलवाल ने कांग्रेस का दामन छोड़कर BJP का दामन थाम लिया है। और अब आगे इनका साफ तौर पर कहना है, बात करी थी जब इनसे किशनपोल विधानसभा सीट की, हवामहल विधानसभा सीट की, इनका साफ तौर पर कहना है कि जो भी निर्देश पार्टी आला कमान या फिर प्रदेश नेतृत्व देगा, ये उस हर उस निर्देश की ये पालना करेंगे और BJP के इस चुनावी रथ को विजयी आगाज तक, विजयी अंजाम तक पहुंचाने का पूरा प्रयत्न करेंगे।
वहीं BJP में शामिल जितेंद्र सिंह ने क्या कुछ कहा, ये आपको सुनाते हैं।
आज एक बार फिर BJP ने पूरे राजस्थान को और सबसे प्रमुख तौर पर अगर कहें तो कांग्रेस को चौंका दिया है। कई दिग्गज नेताओं ने आज BJP का दामन थाम लिया है। सबसे बड़ा नाम ज्योति खंडेलवाल का है, लेकिन उसके बाद डोटासरा जो कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं गोविंद सिंह डोटासरा, जिनके ऊपर हाल ही में ईडी के छापे भी पड़े हैं, उन्हीं के क्षेत्र से आने वाले एक और व्यक्ति हैं जिन्होंने आज BJP का दामन थामा है। सीधे सीधे टक्कर गोविंद सिंह डोटासरा को है। सर, सबसे पहले तो आपका नाम बताएं।
जितेंद्र सिंह, गांव कुमार जागीर, तहसील नेछवा और लक्ष्मणगढ़ विधानसभा से बिलोंग करता हूं।
आज आपने BJP का दामन थामा है, डोटासरा साहब के क्षेत्र से आप आते हैं, अभी कुछ दिन पहले उनके ईडी के छापे भी पड़े थे, लेकिन आपसे हम जानना चाहेंगे कि आपकी क्या प्रमुख वजह रही बीजेपी ज्वाइन करने?
देखो, डोटासरा साहब का भी मेरे ऊपर बहुत ही प्रेम प्यार रहा था, लेकिन सनातन धर्म का जब मल्लिकार्जुन खड़गे के सुपुत्र ने विरोध किया, उस समय दिल में कुछ पीड़ा हुई। उसी पीड़ा को देखते हुए आज मैं ये कांग्रेस पार्टी को छोड़कर के BJP में शामिल हो रहा हूँ।
आ, आगे आपके क्या कुछ प्लान आपके रहेंगे?
प्लान तो यही है कि लक्ष्मणगढ़ विधानसभा से हमारे प्रत्याशी भाजपा के सुभाष महरिया को भारी मतों से विजय दिलाएंगे और राजस्थान के विधानसभा चुनाव में भारी बहुमत से भाजपा की सरकार बनाएंगे।
कृपया करके सब स्टेज से नीचे उतर जाइए।
तो ये थे आ, हमारे साथ में सीकर से आने वाले डोटासरा साहब के क्षेत्र से आने वाले। इनका साफ तौर पर ये कहना है कि डोटासरा साहब का हालांकि इनके प्रति काफ़ी प्रेम है, लेकिन कुछ एकाध कांग्रेस की नीतियों की वजह से ये खफा है और इसी वजह से आज इन्होंने बीजेपी ज्वाइन करी है।
कृपया कोई स्टेज पे ना चढ़े।
और आने वाले विधानसभा चुनावों में लक्ष्मणगढ़ सीट से जो भी BJP प्रत्याशी उतारेगी उसके साथ कंधे से कंधा मिलाकर BJP को जिताने का पूरा प्रयत्न करेंगे।
कृपया ध्यान दें, स्टेज से नीचे उतर जाइए।
और वहीं जोधपुर से पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष रहे रविंद्र सिंह भाटी ने भी BJP को ज्वाइन कर लिया है। आइए सुनाते हैं आपको उन्होंने क्या कुछ कहा।
रविंद्र सिंह भाटी हमारे साथ हैं। सर, आज आपने BJP आपने ज्वाइन करी है, शिव विधानसभा क्षेत्र से आप आते हैं, आप निर्दलीय भी ताल ठोकने वाले थे, लेकिन आज BJP आला कमान के निर्देश पर या BJP के केंद्रीय नेतृत्व पर या नरेंद्र मोदी जी की छवि पर आज आपने बीजेपी ज्वाइन।
बिल्कुल माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी रे जो विजन, जो स्ट्रांग विजन है राष्ट्र निर्माण रो, वे यज्ञ रही यज्ञ महायज्ञ रे मीना माना भी हिस्सो बनने रो मौको मिलो। हूँ सबों पहले तो केंद्रीय नेतृत्व ना और प्रदेश नेतृत्व ना बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँ कि आप माना ये लायक समझा। मैं सौभाग्यशाली महसूस करा खुद ना कि मैं आज ये परिवार रो हिस्सो हाँ। हमेशा हूँ विचार मीना जुड़ियोड़ा रहा, आज औपचारिक रूप में मीना ये विचार परिवार का हिस्सा बनया। ये वास्ते हूँ केंद्रीय नेतृत्व और प्रदेश नेतृत्व ने धन्यवाद देना चाहूँ और मजबूती मीना युवाओं की आवाज़ ना उठा हाँ। और प्रदेश सरकार जो कोई भी अब जो पेपर लीक का प्रकरण है और कई सारा एड़ा प्रकरण जो आगे आया है, जगह जगह युवाओं की आवाज़ ना दबाउण रो यहाँ प्रयास करियो है, मैं सब युवा एकजुट हो और मजबूती मीना ये सरकार ना प्रदेश री जो कांग्रेस सरकार है ये ना तोड़ बाहर फेंका और ये जगह कमल खिला।
शिव विधानसभा सीट से आएंगे या पार्टी जो भी निर्देश देगी उस हिसाब से काम करेंगे?
केंद्रीय नेतृत्व और प्रदेश नेतृत्व जो भी आदेश कर सके मैं आम कार्यकर्ता रूप में ना उर पालन करा।
तो ये थे हमारे साथ रविंद्र भाटी। इनका साफ तौर पर यह कहना है कि जिस प्रकार से केंद्रीय नेतृत्व के आदेश पर या फिर हम ये कह सकते हैं कि प्रदेश नेतृत्व के आदेश पर आज इन्होंने बीजेपी ज्वाइन करी है और आगे जो भी पार्टी की तरफ से इनको आदेश होगा उस आदेश की ये पालना करेंगे। और BJP में हम कह सकते हैं रविंद्र सिंह भाटी के आने से एक बार फिर से एक युवा जोश, एक नई शक्ति का आगाज अब आने वाले विधानसभा चुनावों में हो चुका है।
तीनों ही बड़े नेताओं ने कांग्रेस को बड़ा झटका दे दिया। आपको बता दें कि ज्योति खंडेलवाल एक बड़ी नेता मानी जाती है जिन्होंने आज BJP का दामन थाम लिया। अब देखना है कि वो BJP में शामिल होकर क्या कुछ नया करती है। वहीं जोधपुर से रविंद्र भाटी की बात करें तो रविंद्र भाटी यूथ का जाना माना, एक जाना पहचाना चेहरा है जिन्होंने यूथ के लिए काफी कुछ किया है, यूथ की आवाज बने हैं। अब देखना यह है कि वो BJP में शामिल होकर क्या कुछ नया करने वाले, क्या उनका नया विजन रहेगा BJP में शामिल होकर। इन्हीं सब पर अधिक चर्चा करने के लिए मेरे साथ न्यूज रूम से उमंग माथुर जुड़ गए हैं। उमंग, सबसे पहले आपसे पूछूंगी कि तीनों नेता जो हैं BJP में शामिल हो गए हैं, क्या कुछ उनका विजन है, क्या कुछ उन्होंने सोचकर BJP का दामन थामा है?
बिल्कुल, आपको बता दें कि न सिर्फ ये तीन बल्कि कुछ और लोगों ने भी आज BJP का दामन थामा है। तारानगर से पूर्व विधायक और कांग्रेस के दिग्गज नेता रहे चंदनमल वैद के बेटे चंद्रशेखर वैद, पूर्व विधायक नंदलाल पूनिया भी BJP में शामिल हुए। कई आईपीएस अधिकारी इससे पहले भी BJP में शामिल हो चुके हैं। आज भी एक आईपीएस अधिकारी ने BJP का दामन थामा है। रिटायर्ड आईपीएस केसर सिंह शेखावत और भीम सिंह बिका। राजस्थान धरोहर प्रोन्नति परिषद के उपाध्यक्ष सांवरमल महिया, मंडावा से निर्दलीय उम्मीदवार है डॉक्टर हरि सिंह ने भी आज बीजेपी ज्वाइन किया।
जी। जी।
आपको जानकारी के लिए बता दें कि आज का दिन भी कहीं ना कहीं बीजेपी ने एक प्रकार से कांग्रेस को एक तगड़ा झटका दिया है। दो ज्योति कांग्रेस की अब बीजेपी में शामिल हो चुकी है। सबसे पहले ज्योति मिर्धा शामिल हुई, जो कि नागौर से जाना पहचाना चेहरा था कांग्रेस का, लेकिन अब वो बीजेपी से ताल ठोक रही हैं चुनावों में।
जी।
उसके बाद में आज ज्योति खंडेलवाल ने बीजेपी का दामन थामा है।
जी।
किशनपोल विधानसभा सीट से वो कांग्रेस से टिकट मांग रही थी। सचिन पायलट खेमे की वो मानी जाती हैं, लेकिन लंबे समय से उनके ही अनुसार लंबे समय से उपेक्षित उन्हें पार्टी में उनको उपेक्षित सा वो खुद को महसूस कर रही थी। और किशनपोल विधानसभा सीट से जब से अमीन कागजी का टिकट की घोषणा हुई है, तभी से ये कयास लगाए जा रहे थे कि ज्योति खंडेलवाल कुछ एक बड़ा कदम उठा सकती हैं।
जी।
बीजेपी के अंदरूनी सूत्रों से जब हमने पता किया था तो बात यह भी निकलकर सामने आई कि पूरे हम कह सकते हैं कि पिछले दो साल से ज्योति खंडेलवाल से बीजेपी बात कर रही है, लेकिन कहीं ना कहीं हो सकता है कि हर एक कार्यकर्ता को जो भी अपनी पार्टी में रहता है उसको अपनी पार्टी से काफ़ी उम्मीदें होती हैं।
जी।
हो सकता है ज्योति खंडेलवाल को भी उम्मीदें रही हो कि ऐन वक्त पर कुछ ना कुछ फायदा उन्हें मिल जाए, लेकिन वो फायदा उन्हें नहीं मिला। किशनपोल विधानसभा सीट से उनका टिकट कटा और कहीं ना कहीं ये एक सबसे बड़ी और प्रमुख वजह मानी जा सकती है कि ज्योति खंडेलवाल ने आज बीजेपी का दामन थामा है। दिव्या, आपको बता दें कि ज्योति खंडेलवाल का बीजेपी में आना एक बहुत बड़ा हम कह सकते हैं कि फेरबदल हो सकता है आने वाले विधानसभा चुनाव में, क्योंकि राजनीति के जानकारों की अगर माने तो वर्तमान स्थिति के हिसाब से कहीं ना कहीं कांग्रेस एक हाथ ऊपर थी अभी की परिस्थितियों के हिसाब से अगर बात करें, लेकिन ज्योति खंडेलवाल जब से बीजेपी में आई हैं, वैश्य जो वोट है, जितने भी हम कह सकते हैं राजधानी जयपुर के अंदर जितने भी वैश्य वोट है, कहीं ना कहीं वो अब कांग्रेस से छिटक कर बीजेपी में आ चुके हैं।
जी।
इससे पहले हम आपको बता दें कि पंडित सुरेश मिश्रा ने बीजेपी का अभी दो तीन दिन पहले ही दामन थामा है। तो आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं जातिगत गणित बिठाने में बीजेपी इस बार लगभग लगभग अभी तक की परिस्थितियों के हिसाब से बात करें तो कहीं ना कहीं कामयाब रही है। ब्राह्मण वोट बीजेपी साध चुकी है सुरेश मिश्रा के बीजेपी में शामिल होने से। वैश्य वोटों पर भी बीजेपी ने अपनी निगाह गड़ा रखी थी और ज्योति खंडेलवाल के आने से कहीं ना कहीं वो वैश्य वोट छिटक कर बीजेपी में आएगा। रविंद्र सिंह भाटी की अगर बात करें, राजपूत चेहरा है, जोधपुर से आते हैं जहां से मुख्यमंत्री अशोक गहलोत आते हैं और जोधपुर यूनिवर्सिटी में एनएसयूआई की तरफ से वो छात्र संघ अध्यक्ष रह चुके हैं। ऐसे में उनका बीजेपी में शामिल होना कहीं ना कहीं एक और बड़ा झटका है। बात करें अगर हम जितेंद्र सिंह की, जितेंद्र सिंह को गोविंद सिंह डोटासरा का बेहद करीबी माना जाता है, लक्ष्मणगढ़ से वो बिलोंग करते हैं। और आज की अगर हम आपको बात बताएं दिव्या, तो कहीं ना कहीं ये बात सामने आ रही थी, जितेंद्र सिंह ने खुद ने अपने मुंह से यह कबूला है कि ऐन मौके पर जब वो बीजेपी ने इस समय जो मीडिया सेंटर बना रखा है, सोलह नंबर बंगला जो कि दिया कुमारी का बंगला है, वहां पर आने से ठीक पहले हम के कह सकते हैं कि दो पांच मिनट पहले तक गोविंद सिंह डोटासरा ने जितेंद्र सिंह को मनाने की पूरी कोशिश की है, ये खुद उन्होंने अपने मुंह से कबूल किया है, लेकिन उन्होंने अपना मन बना लिया था। और उनसे जब पूछा गया कि क्या प्रमुख वजह रही, तो उन्होंने कहा कि इस समय जो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, उनके बेटे या उनके किसी एक कमेंट की वजह से जो कि सनातन धर्म, सनातन संस्कृति के खिलाफ किया गया था, उससे वो काफ़ी आहत हुए और ये एक प्रमुख वजह रही कि उन्होंने आज BJP का दामन थामा।
जी।
दिव्या।
जी, मैं आपसे ये भी जानना चाहती हूँ कि अशोक लाहोटी का टिकट कटा था, क्या उसकी अब भरपाई हो सकती है क्योंकि BJP में शामिल कर लिया गया है ज्योति खंडेलवाल को, इसका कैसे असर पड़ेगा?
दिव्या, अशोक लाहोटी का टिकट सांगानेर विधानसभा सीट से कटा था और कल भी अशोक लाहोटी के समर्थक भारी तादाद में BJP के प्रदेश कार्यालय पर जमा हुए थे, जहां पर केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने उन तमाम समर्थकों से बात करी।
जी।
उन्होंने अशोक लाहोटी के उन समर्थकों को यह संदेश दिया है कि आप ऐसा करके आप उनके लिए ही नुकसान पैदा कर रहे हैं, आप अपना शिष्टमंडल आप भेजिए, आपकी जो भी परेशानी है, जो भी आपकी बात है वो पार्टी फोरम पर रखी जाएगी, लेकिन अंतिम निर्णय पार्टी का होगा। और अगर हम BJP की जो कार्यप्रणाली की हम बात करें, BJP की कार्यप्रणाली के हिसाब से, कॉर्पोरेट कल्चर के हिसाब से BJP काम करती है और जो फैसला आला कमान द्वारा लिया जाता है काफ़ी सोच समझ के लिया जाता है।
जी।
हर सीट का गुणा भाग आला कमान के द्वारा या BJP का जो थिंक टैंक है हर चुनावों में किया जाता है और उसके बाद में वो अपने फैसले से पलट जाए ऐसा बहुत मुश्किल से होता है। लेकिन खैर कयासों की अगर बात करें, हो सकता है कुछ एक दो सीटों पर BJP अपना निर्णय बदल ले, जो कि हो सकता है चित्तौड़गढ़ सीट और सांगानेर विधानसभा सीट हो। लेकिन अशोक लाहोटी की अगर हम बात करें, नो डाउट वो BJP का एक बड़ा चेहरा है, लेकिन पिछले साढ़े चार पाँच साल से ठीक है उनका एक अपना समर्थकों का उनका एक हुजूम है, लेकिन कहीं ना कहीं एक प्रकार से वो निष्क्रिय वो सांगानेर विधानसभा में रहे थे।
जी। जी।
तो मेरे को नहीं लगता कि उनको टिकट सांगानेर विधानसभा सीट से दिया जाएगा, लेकिन जयपुर की अभी एक दो सीटें और खाली हैं, हो सकता है वहां से उनको टिकट दे दिया जाए। लेकिन ज्योति खंडेलवाल हो गई, ज्योति मिर्धा हो गई, पंडित सुरेश मिश्रा हो गए, रविंद्र सिंह भाटी हो गए, जितेंद्र सिंह हो गए, ये वो ऐसे नाम है जो कहीं ना कहीं आने वाले विधानसभा चुनावों में BJP को एक बहुत बड़े अंतर से जीत दिला सकते हैं। आज के सर्वे की अगर हम बात करें, जो पिछले कई एजेंसियों ने सर्वे कराया, पिछले कुछ दिनों से हम उन सर्वे पे हम बात भी कर रहे हैं, कहीं ना कहीं 120 से 130 सीटें वो उन सर्वे में BJP की दिखाई दे रही थी। लेकिन आज की अगर हम बात करेंगे, आज शाम की अगर हम बात करेंगे, तो उन तमाम एजेंसियों के सर्वे में BJP को बढ़त, बहुत भारी बढ़त दिखाई देगी। वो कहीं ना कहीं 150 से 170 सीटों तक भी वो जा सकती है। हमारे साथ में हमारे सहयोगी राकेश शर्मा भी हमारे साथ में जुड़े हैं। राकेश जी, आज ज्योति खंडेलवाल, जो कि कहीं ना कहीं जैसे अभी दिव्या ने भी बोला, अशोक लाहोटी का टिकट कटने से एक वैश्य समाज में एक नाराजगी थी, लेकिन ज्योति खंडेलवाल के आने से उस वैश्य समाज को साधा गया है और वैश्य समाज का एक बहुत बड़ा तबका छिटक के BJP के तरफ आया है। पंडित सुरेश मिश्रा, जिसमें हमने अभी एक दो दिन पहले भी बात करी थी, ब्राह्मण वोटों पर भी BJP ने सेंधमारी की। हालांकि ब्राह्मण को परंपरागत वोट BJP का माना जाता है, लेकिन फिर भी विप्र महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुरेश मिश्रा है। ज्योति मिर्धा नागौर से आती हैं, बहुत चर्चित चेहरा कांग्रेस का है। ज्योति मिर्धा हो गई, सुरेश मिश्रा हो गए, ज्योति खंडेलवाल, रविंद्र सिंह भाटी जोधपुर से आते हैं, अशोक गहलोत के गढ़ से आते हैं, पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष रह चुके हैं, उन्होंने आज BJP का दामन थाम लिया है। जितेंद्र सिंह की जिनकी हमने बात करी, उनका कहना था कि अंतिम समय तक डोटासरा की तरफ से उनको मनाने की कोशिश की गई थी, लेकिन वो नहीं माने। क्या कहेंगे पूरे इस घटनाक्रम पर?
देखिए, मैं शुरू से एक बात बोल रहा हूँ, BJP का जो कोर टीम है इसमें सोशल इंजीनियरिंग पर काम कर रहा है लगातार, जिस तरीके से, और ख़ासतौर पर जिन ब्राह्मण चेहरों का आपने नाम लिया, वैसे समाज के चेहरों का नाम लिया, महत्वपूर्ण बात है कि वो चेहरे हैं जो कहीं ना कहीं एक लॉबिंग को पूरा BJP के फेवर में डाइवर्जन देने की ताकत रखते हैं। ज्योति खंडेलवाल जयपुर की मेयर रही है, एक बड़ा नाम है और कांग्रेस में एक बड़ा कद उनका रहा है और जाहिर सी बात है दिग्गज नेताओं के बीच में बैठने वाली नेता हैं। अशोक लाहोटी से जो नुकसान हो सकता था, खासतौर पर एक दिन पहले जैसा कि आपने जिक्र किया था, BJP कार्यालय पर बड़ा हंगामा हुआ था और वैश्य समाज ने ये नाराजगी जाहिर की थी और ये BJP का परंपरागत वोट बैंक है। वैश्य, ब्राह्मण और जो सवर्ण कास्ट वाला जो वोट बैंक है वो BJP का परंपरागत वोट बैंक है। ऐसी स्थिति में उस परंपरागत वोट बैंक को बचाकर कैसे रखा जाए, वो उसका पार्टी से छिटकाव ना हो, ऐसी स्थिति में ये तमाम चीजें की जा रही है। ज्योति खंडेलवाल को सूचना यहाँ तक आ रही है, शायद हवामहल से चुनावी मैदान में उतारने की पूरी तैयारी की जा रही है। रविंद्र सिंह भाटी का आपने जिक्र किया, देखिए राजपूत, ब्राह्मण और वैश्य, ये जो सोशल इंजीनियरिंग है खासतौर पर उन इलाकों में, शहरी इलाकों में जहां पर बहुत अच्छी संख्या में सामान्य वर्ग का वोट बैंक, BJP का एक परंपरागत वोट बैंक है, वो उसका छिटकाव ना हो, इसलिए ये सारी चीजें की जा रही है। आप इधर मारवाड़ की तरफ जाएंगे तो रविंद्र सिंह भाटी का जो चेहरा है वो एक छात्र संघ अध्यक्ष के समय से एक बड़ा चेहरा रहा है। दिल्ली से लेकर राजस्थान तक उनके जितने भी आंदोलन रहे हैं या पार्टी के जो भी कामकाज रहे हैं, हालांकि विद्यार्थी परिषद के लगातार वो रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में एक औपचारिक रूप से BJP में शामिल किया गया है। BJP में ही थे एक प्रकार से माना जाए तो, क्योंकि विद्यार्थी परिषद का लंबा काम उन्होंने किया है। तो मारवाड़ में अशोक गहलोत की तमाम चालों को नेस्तनाबूद करने के लिए तो ऐसी स्थिति में रविंद्र सिंह भाटी को खासतौर पर ये चीजें करते हुए आज पार्टी में औपचारिक रूप से शामिल किया गया है। आप इधर से ज्योति मिर्धा का आपने नाम लिया, ज्योति मिर्धा जाट वोट बैंक का एक बड़ा चेहरा है। देखिए जाटों को लेकर मैं अक्सर आशान्वित क्यों होता हूं, किसान परिवारों के जो चेहरे हैं, किसान परिवारों में जितने भी वोट बैंक हैं वो कहीं ना कहीं मैक्सिमम संख्या में, खासतौर पर शेखावाटी की साइड अगर आप जाएंगे तो वो एक प्रकार से मान सकते हैं कि या तो कांग्रेस के फेवर में है या फिर हनुमान बेनीवाल ने कहीं ना कहीं उन तमाम चीज़ों को अपनी तरफ डाइवर्जन दिया है। BJP क्या कर रही है, उन जो परंपरागत वोट बैंक कांग्रेस का जाटों का है उसमें सेंध लगा रही है ताकि ऐसी स्थिति में कुछ भी स्तर तक उनका वोट बैंक अपने पाले में लिया जा सके। तो यानी कि पूरी तरह से ढूंढाड़ पर निगाह है, मारवाड़ पर पूरी तरह से तैयारी चल रही है, जाटों में सेंध है। सामान्य वर्ग का जो एक आकलन था कि शायद पार्टी से दूर जा सकता है, नेस्तनाबूद हो सकता है, एक छिटकाव आ सकता है, यकीन मानिएगा अगर 10% वोट बैंक भी इधर से उधर पार्टी का होता है तो जिन जिस बड़े मैंडेट की हम बात कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी एक बड़े मैंडेट के साथ आ सकती है, वो मैंडेट नहीं हो पाता और शायद ये संभावना हो जाती है कि उस लेवल की जीत BJP को नहीं मिलती, भले ही कांग्रेस के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी का माहौल है, तमाम चीज़ें हैं। सोशल इंजीनियरिंग को लेकर ही किरोड़ी लाल मीणा को सवाई माधोपुर में उतारा गया है। मुस्लिम और मीणा का जो एकजुटता दानिश अबरार के दौर में हुई थी उसको तोड़ने के लिए किरोड़ी लाल मीणा को वहां से उतारा गया है। और दो दिन से वहां का जो माहौल है, दानिश अबरार पर जो हमला हुआ है और मीणा वर्सेज मुस्लिम जो हुआ है, उसका फायदा सीधा BJP को आता हुआ दिखाई दे रहा है। दूसरी बात, पूर्वी राजस्थान की जो तमाम सीटें हैं उन तमाम सीटों पर किरोड़ी लाल मीणा मीणा अकेले भारी पड़ रहे हैं और BJP इसको अच्छी तरीके से जानती है। आप देवली उनियारा में अगर आप जाएंगे तो विजय बैंसला को सिर्फ इसलिए नहीं उतारा गया है कि शायद देवली उनियारा से जीत करके वो विधानसभा पहुंच जाएंगे। देखिए विजय बैंसला का विरोध स्थानीय स्तर पर हो रहा है, गुजर नेता के तौर पर उन्हें उतारा गया, लेकिन विजय बैंसला को वहां उतारने से दौसा क्षेत्र की जो सीटें हैं, जो गुर्जर बाहुल्य इलाके हैं, वहां की सीटें पार्टी के फेवर में आ रही है। यानी कि BJP पूरी तरीके से सोशल फैक्टर पर काम कर रही है, सोशल इंजीनियरिंग पर काम कर रही है।
राकेश जी, यहाँ मैं आपको रोकना चाहूँगा। आप देवली उनियारा सीट की अगर बात करें, विजय बैंसला की बात करें, तो कहीं ना कहीं टोंक सीट पायलट के लिए रिजर्व मानी जाती है और पायलट को वो सीट मिली भी है। देवली की अगर बात करें तो पायलट समर्थक हैं डॉक्टर विक्रम सिंह आते हैं, लगभग लगभग उनकी सीट वहाँ से कंफर्म है। क्या लगता है आपको कि पायलट का ये जो जादू है इस पूरे एरिया में, देवली उनियारा हो गया, टोंक क्षेत्र हो गया, क्या विजय बैंसला अकेले दम पे वो तोड़ पाएंगे?
देखिए, विक्रम सिंह गुर्जर का नाम लिया, बड़े नेता हैं और मैं व्यक्तिगत रूप से भी उनको जानता हूँ, तमाम चीज़ें हैं, उनके साथ बातचीत भी हुई है। लेकिन विक्रम सिंह गुर्जर का अभी जो एक दिन पहले का जो न्यूज़ है उसमें यह भी आ रहा है कि विक्रम सिंह गुर्जर ने शायद विजय बैंसला को सपोर्ट किया है। और गुर्जर महापंचायत देखिएगा, इलेक्शन से पहले या तो देवनारायण भगवान का जो निवाई के पास में जो बड़ा मंदिर है वहाँ पर या तो गुर्जरों की महापंचायत होगी या आसिंद में होगी। जहाँ पर भी गुर्जर जाजम पर बैठेंगे वहाँ पर यह तय हो जाएगा कितने लोग जो गुर्जरों को टिकट दिया गया और किन किन को जितवा करके विधानसभा में भेजना है। लेकिन यहाँ पर एक फैक्टर सामने आ रहा है, यहाँ पर दो फाड़ इसलिए सामने आ रही है कि एक तरफ विजय बैंसला बोल रहे हैं कि मैं आपकी जाति का हूँ, मैं आपके समाज का हूँ, मुझे वोट दीजिए, मुझे वहाँ भेजिए। लेकिन दूसरी तरफ जो उनका एंटी ग्रुप है गुजरों में, वो ये कह रहा है कि अगर आप हमारी जाति के तो कि पायलट के समर्थन में जितने गुजर उम्मीदवार हैं कि वो लोग नहीं जाने चाहिए। तो ऐसी स्थिति में पार्टी के सिर्फ BJP के लोग क्यों जाएं? यानी कि अगर गुजर को कांग्रेस ने भी दिया है और गुजर को BJP ने भी दिया है तो जाहिर सी बात दोनों जाने चाहिए। तो वो एकजुटता सिर्फ वहां पर अटकी हुई है, वरना वो जो लामबंद वाली जो बात है वो विजय बैंसला के फेवर में शायद हो जाना चाहिए।
एक एक पेज क्या आपको नहीं लगता कि कांग्रेस की तरफ से विशेष तौर पर अगर हम बात करें और गुजर वोटों की हम बात करें तो कांग्रेस की तरफ से गुजर वोटों के लिए विकास की और पचास चीज़ों की जो भी और चीज़ें हैं उनकी कोई बात नहीं की जा रही है, सिर्फ बात की जा रही है एमबीसी ओबीसी आरक्षण के बारे में, या फिर वसुंधरा जी के समय में जो गोलियां चली थी गुजरों के ऊपर, वो फैक्टर काफ़ी ज़्यादा उठाया जा रहा है। क्या लगता है आपको कि इससे क्या विजय बैंसला को कोई नुकसान होगा? क्योंकि ये सवाल इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला के नेतृत्व में वो गुजर आंदोलन हुआ था और विजय बैंसला उन्हीं के पुत्र हैं। क्या लगता है वो ये फैक्टर क्या उनके अगेंस्ट जाएगा?
देखिए, तमाम चीज़ें गुर्जर बुला चुके हैं, मेरा ये मानना है, मेरा राजनीतिक विश्लेषण जो कहता है गुर्जरों को तमाम चीज़ें वो नहीं चाहिए। गुर्जर कांग्रेस से इस बात से नाराज़ है कि सचिन पायलट को आलाकमान ने ये कहा था कि आप भा, भावी मुख्यमंत्री होंगे और इसी आधार पर राहुल गांधी समेत गुर्जरों का सीधा आरोप कांग्रेस पर यही है, राहुल गांधी समेत केंद्रीय आलाकमान ने यह स्पष्ट वादा किया था कि अगर सचिन पायलट के नेतृत्व में चुनाव हो रहा है तो राजस्थान के सीएम बनेंगे। उस वादे को कांग्रेस पार्टी ने नहीं निभाया है और अब पाँच साल बीत जाने के बाद इस बीच में तमाम जो घटनाएं हुई, राजनीतिक जो पटाक्षेप हुए, उनमें कहीं ना कहीं जिन शब्दावली का उपयोग सचिन पायलट के लिए हुआ, तो गुर्जर समाज पिछले चार साल से पाँच साल से गठरी बांध करके बैठा है कि समय पर माकूल जवाब दिया जाएगा और ये वो स्थिति आ चुकी है। अब ऐसी स्थिति में विजय बैंसला का जो चेहरा है, देखिए विजय बैंसला का ऐसा राजनीतिक चेहरा इतना बड़ा होगा ये नहीं है, लेकिन सामाजिक चेहरा बड़ा है। गुर्जरों के लिहाज से वोट बैंक का डाइवर्जन देवली उनियारा में हो या ना हो, देवली उनियारा की जो सीट है वहां पर जो मीणा बाहुल्य इलाका है और गुर्जर सामान्य का अगर मेल होता है तो जाहिर सी बात है वहाँ पर BJP की सीट बाहर निकलती है। लेकिन अगर कोई भी कैंडिडेट गुर्जर समाज से निर्दलीय खड़ा होता है या कांग्रेस की चाल के आधार पर वहां पर कोई डमी कैंडिडेट दिए जाते हैं तो वहां पर विजय बैंसला को सीधा नुकसान होने की संभावना है, जो पिछले चुनाव में राजेंद्र गुर्जर के साथ में हुआ था। तो ऐसी स्थिति में विजय बैंसला को बहुत सतर्क होकर के चुनाव लड़ना पड़ेगा। लेकिन पार्टी का जो मैं मूड देख पा रहा हूँ, पार्टी का मूड यही है, अगर विजय बैंसला को टिकट नहीं देते तो शायद जो गुर्जरों के वोट आने वाले थे, जो पार्टी का परंपरागत वोट बैंक मा, माना जाता है बैंसला के टाइम से, तो ऐसी स्थिति वो वोट बैंक उनके पास नहीं आ पाता। बैंसला को यहां से उतारने के बाद में दौसा इलाके की जितनी गुजर बाहुल्य इलाके की सीटें हैं वो सारी सीटें BJP के फेवर में जाती हुई दिखाई दे रही है। मैं अक्सर बार बार बोल रहा हूं, BJP की कोर कमेटी इस समय सिर्फ और सिर्फ सोशल इंजीनियरिंग पर काम कर रही है और यही कारण है कि दिग्गजों का टिकट काट दिया गया है। देखिए, अशोक लाहोटी के खिलाफ विधानसभा में एंटी इनकम्बेंसी थी, इसको तमाम लोग, पार्टी के लोग, संघ के लोग, तमाम लोग स्वीकार कर रहे हैं, लेकिन भजन लाल शर्मा को उतारा गया तो उसके समर्थन में तमाम लोग आ जाएंगे, ये संभव नहीं है। और मेरे ख्याल से दो दिन का जो राजनीतिक आंकड़ा है या राजनीतिक गणित जो वहां पर बैठा जा रहा है, संघ इस मामले में आगे आया है और शायद संघ के हस्तक्षेप के बाद ये सीट कहीं ना कहीं BJP के फेवर में धीरे धीरे आती हुई दिखाई दे रही है।
बिल्कुल, सांगानेर विधानसभा सीट की आपने बात करी, हमने अभी ये भी बताया कि भाई कल भी अशोक लाहोटी के समर्थक और विशेष तौर पर वैश्य समाज के लोग वहां पर पहुंचे थे, लेकिन भजनलाल शर्मा की जहां तक बात की जा रही है और BJP के अंदरूनी सूत्रों से जो पता पड़ा है कि भरतपुर में कहीं ना कहीं भजनलाल शर्मा क्योंकि भरतपुर से आते हैं, वहाँ उनका इतना प्रभाव नहीं था। तो क्या आपको लगता है कि सांगानेर विधानसभा सीट जो कि BJP का परंपरागत वोट बैंक माना जाता है और भजनलाल शर्मा क्योंकि संघ से काफ़ी नज़दीकी से जुड़े हुए एक वरिष्ठ नेता हैं, तो उनकी सीट बचाने के लिए उन्हें सांगानेर की सेफ सीट से उतारा गया है ताकि आने वाले लोकसभा चुनाव में कहीं ना कहीं कोई एक मजबूत चेहरा वहां से उतारा जाए?
देखिए, मेरी बात सुनिए, देखिए, अगर पार्टी के कार्यकर्ता का कर्ज अगर कुछ होता है तो पार्टी का फ़र्ज भी होता है, इस चीज़ को मैं मानना चाहिए। जो व्यक्ति शुरू से पार्टी या पार्टी के तमाम कार्यक्रमों में एक्टिव रहा हो, संघ के में पहुंचा हो या पार्टी में जाकर के जाजम बिछाई हो, और एक समय आने के बाद अगर वो पार्टी से ये अपेक्षा करता है कि टिकट मिलना चाहिए तो जाहिर सी बात है गलत नहीं है। और शायद BJP लगातार इन मुद्दों पर बोलती भी रही है कि समय आने पर तमाम जो नीचे से नीचे स्तर का जो कार्यकर्ता है वो ऊपरी पायदान पर पहुँचना चाहिए और शायद भजनलाल शर्मा को वही पारितोषिक दिया गया है। भजनलाल शर्मा को भरतपुर से उतारकर सेफ सीट इसलिए कहा जा सकता है, लेकिन सेफ सीट आज के दौर में नहीं कहा जा सकता। देखिए, कांग्रेस का जो कैंडिडेट है पुष्पेंद्र भारद्वाज, एक बड़ा नाम हो चुका है पिछले पाँच सालों में, भले ही वो अट्ठारह में चुनाव हार चुके थे, अट्ठारह में, लेकिन इन पाँच सालों में कांग्रेस गवर्नमेंट के दौरान जितना एक्टिव वो रहे, शायद और कोई भी खासतौर पर वर्तमान विधायक अशोक लाहोटी भी इतने एक्टिव ना रह पाए। और अशोक लाहोटी के खिलाफ नेगेटिव बात यही है कि संघ के लोग भी उनसे खासे नाराज़ रहे, या आम कार्यकर्ता की शिकायतें लगातार BJP कार्यालय पहुंची तो शायद वहाँ से उनको हटा हटाया जाना तय हो चुका था। भजनलाल शर्मा के लिए सेफ सीट इसलिए बोली जा रही है क्योंकि एक तो ब्राह्मण सीट है और संघ और BJP की सीट है, कितना ज़्यादा मैक्सिमम पोलिंग हो सकता है उस आधार पर जीत दर्ज की जा सकती है, लेकिन पुष्पेंद्र भारद्वाज को एक नए चेहरे के सामने हल्का मानना ये ठीक नहीं होगा।
और आज की हम बात करें तो आज ज्योति खंडेलवाल, रविंद्र सिंह भाटी, जितेंद्र सिंह के अलावा रिटायर्ड आईपीएस केसर सिंह शेखावत, भीम सिंह बीका और राजस्थान धरोहर प्रोन्नति परिषद के उपाध्यक्ष सावरमल महिया और मंडावा से निर्दलीय उम्मीदवार रहे डॉक्टर हरि सिंह ने भी बीजेपी ज्वाइन की। एक बड़ा तबका जो सरकारी नौकरी में था, सरकारी खेमे में था, उन्होंने बीजेपी ज्वाइन करी है। और साफ तौर पर कांग्रेस के दिग्गज नेता रहे चंदनमल बैद के बेटे चंद्रशेखर बैद ने भी आज बीजेपी ज्वाइन करी।
देखिए, बड़े नाम हैं सारे और सामाजिक स्तर के बड़े नाम है, जातिगत जाजम के बड़े नाम है, ये हमें देखना होगा। जातिगत जाजम पर जो लोग बैठते हैं अक्सर इस समय के जो चुनाव है, तमाम विधानसभा चुनाव हो, लोकसभा चुनाव हो, उसमें पार्टी का कार्यकर्ता तो आगे ही, लेकिन जातिगत जाजम पर जो लोग बैठे हैं उनका एक बड़ा नाम होता है, भले वो जाट समाज के हो, इधर से आप ब्राह्मण समाज के हो, वैश्य के हो, तमाम लोग। सुरेश मिश्रा का जिक्र आपने भी किया था, ब्राह्मण समाज का बड़ा चेहरा है, BJP में आ चुके हैं, सीधा तौर पर कहा गया सनातन पर जो हमले हो रहे बर्दाश्त नहीं हो रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं सांगानेर सीट को निकालने के लिए पूरा प्रलोभन दिया गया था। ज्योति खंडेलवाल का नाम अपने लिए वैश्य समाज से आती है, बड़ा नाम है, तो ऐसी स्थिति में जब इनको लगा कि जातिगत जाजम का अब दाव फेंकना चाहिए तो वहाँ पर फेंका गया। ये तमाम नाम जो आपने लिए ये कहीं ना कहीं अपने स्तर पर, खासतौर पर तीन से साढ़े तीन लाख के आसपास वोट बैंक अगर होता है तो अगर पाँच से सात परसेंट भी अगर फ्लक्चुएशन होता है पार्टी के फेवर में तो इनका आना मेरे ख्याल से पार्टी के लिए फ्रूटफुल है।
बिल्कुल, और सुरेश मिश्रा और ज्योति खंडेलवाल दो मजबूत चेहरे कांग्रेस के BJP में शामिल हुए हैं, लेकिन इन दोनों की ही जो पसंदीदा सीट इनके हिसाब से अगर कहें तो हवा महल और किशनपोल है। और पार्टी के सूत्रों से जहां तक पता पड़ रहा है कि शायद हवा महल सीट सुरेश मिश्रा को ना दी जाए, शायद अभी तक, लेकिन सुरेश मिश्रा जी के सूत्रों से ये पता पड़ा था कि वो इसी शर्त पर वो कहीं ना कहीं BJP में शामिल हुए हैं कि वो हवा महल सीट से चुनाव लड़ना चाहते हैं। अब ऐसे में पार्टी क्या कुछ निर्णय ले सकती है इन दोनों सीटों की अगर विशेष तौर पर बात करें?
देखिए, मैं BJP की सबसे अच्छी बात ये मानता हूँ कि तमाम वादों के साथ में किसी को भी आमंत्रित नहीं करती है। ये BJP का जो एक कॉर्पोरेट स्टाइल है ये मैं देख पा रहा हूँ। अगर आपने कोई शर्तें रखी, अगर आपका जातिगत बड़ा नाम है, खासतौर पर ज्योति मिर्धा, और आपको लगता है कि हनुमान बेनीवाल के इलाके में सेंध लगानी है या मदेरना परिवार के इलाके में सेंध लगानी है, या आप ये मान के चले कि मारवाड़ से लेकर के मेवाड़ तक कोई बड़ा गेम करना है, तो वहाँ पर शर्तें मानी जा सकती है। और शर्तें ही अगर मानते तो शायद पायलट गैंग की जो बगावत थी उस दौरान काफ़ी फैसले हो चुके होते। तो BJP की बहुत अच्छी बात है कि कॉर्पोरेट स्टाइल में पूरा काम करती है। तो मेरे ख्याल से सुरेश मिश्रा या jyoti khandelwal को लेकर के ये तमाम चीज़ें इतनी आसानी से संगठन मान लेगा मुझे नहीं लगता है। लेकिन अगर मोहनलाल गुप्ता को अगर वहाँ उस गेम से बाहर करना है, जो BJP के पुराने लीडर है और ख़ासतौर पर राज्य कैबिनेट के माने जाते हैं और शहर अध्यक्ष भी रहे हैं, विधायक रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में उनको अगर गेम से बाहर करना है तो जाहिर सी बात है वहाँ पर एक महिला को उतारा जा सकता है। लेकिन सुरेश मिश्रा को इतनी आसानी से सिर्फ ब्राह्मण चेहरे के आधार पर, क्योंकि ब्राह्मण टिकट पार्टी शहर में दे चुकी है भजनलाल शर्मा के तौर पर, तो ऐसी स्थिति में दोबारा से सिर्फ सिर्फ एक किसी ब्राह्मण के आधार पर दाव खेलना मुझे नहीं लगता है कि पार्टी इतना जल्दी कुछ।
बिल्कुल, और राकेश जी, कल तक जो भी सर्वे आए थे तमाम एजेंसियों के, उसमें कहीं ना कहीं BJP को 120 से 130 सीटें दिखाई दे रही थी, लेकिन आज के इस फैसले से, आज के इस बदलाव से क्या लगता है आपको इन सर्वों में अब बदलाव होगा?
देखिए, आप यकीन मान के चलिएगा, जब तक इलेक्शन डेट नहीं आ जाती और अंतिम जो चरण होता है खासतौर पर जब पोलिंग होने से कुछ दिनों पहले का, यानी कि नामांकन भरने तक का, जब तक डमी कैंडिडेट को लेकर के तमाम चीज़ें स्थिति स्पष्ट नहीं हो, हो जाएगी, नाम वापसी कितने लोगों ने ली, डमी कैंडिडेट कितने बचे हैं, क्योंकि डमी कैंडिडेट वही कैंडिडेट है जो तीसरी पार्टी के फेवर में आकर के और दूसरी पार्टी का खेल बिगाड़ते हैं। तो डमी कैंडिडेट लास्ट स्तर तक कितने मैदान में रहते हैं तब तक कह पाना मुश्किल होगा। लेकिन आज के हालात में जिस जो जो जोश भारतीय जनता पार्टी में देखने को मिल रहा है, मेरे ख्याल से पार्टी आंकड़ा छू रही है।
बिल्कुल, और ये तो रही BJP Congress की बात। आम आदमी पार्टी तीसरे मोर्चे के रूप में वो भी अपनी ताल ठोक रही है, हालांकि कितना परसेंट वो सीट निकाल पाएगी नहीं निकाल पाएगी वो एक बाद बाद का विषय है।
मेरा एक सवाल है कि ज्योति खंडेलवाल खुद एक बड़ा वोट बैंक अपने साथ लेकर चलती है, इसका कांग्रेस पर क्या असर होने वाला है?
जी
क्या कांग्रेस हिलने वाली है, वोट बैंक सारे BJP के पास जाएंगे या फिर कुछ कांग्रेस में भी रह जाएंगे? क्या लग रहा है इस पर?
देखिए दिव्या, महत्वपूर्ण सवाल है। देखिए महिला के तौर पर, एक महिला नेत्री के तौर पर एक बड़ा चेहरा है और महत्वपूर्ण बात यह है कि जयपुर की मेयर रही है तो एक बड़ा वोट बैंक लगातार उनके साथ चला है और ऐसा नहीं है कि मेयर के बाद में वो डीएक्टिव हो गई थी, लगातार एक्टिव रही है, कांग्रेस के तमाम कार्यक्रमों में लगातार जाती रही है।
जी जी
और महत्वपूर्ण बात यह है कि एक दबंग नेता के तौर पर उनको जाना जाता है। कई विवाद उनके साथ इस दौरान भी हुए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो छवि jyoti khandelwal की एक साफ सुथरी वाली है, एक दबंग महिला नेत्री के तौर पर, तो जाहिर सी बात है चार दीवारी के इलाके का जो वोट बैंक है वो कहीं ना कहीं वो अपना डाइवर्जन देने का दम रखती है। जी
जी, चार दीवारी की आप बात करें, क्या लग रहा है कि ज्योति खंडेलवाल के ऑपोजिट अब कांग्रेस किसको नए चेहरे के रूप में उतारने वाली है?
देखिए, ये BJP ने बहुत बड़ा दाव खेला है। हालांकि ऑथेंटिक और औपचारिक घोषणा होना बाकी है कि jyoti khandelwal को उतारा जाता है, नहीं उतारा जाता है या संगठनात्मक रूप से कोई नियुक्ति दी जाती है, लेकिन अभी तक के संकेत यही है शायद उन्हें उतारा जाएगा।
जी
ऐसी स्थिति में कांग्रेस बिल्कुल शहर की जो दस सीटें हैं उन दस सीटों को कितना ज़्यादा मैक्सिमम कैप्चर किया जा सकता है। देखिए, आप रफ़ीक खान का फाइनल हो चुका है, इधर से आप पुष्पेंद्र भारद्वाज का फाइनल हो चुका है, प्रताप सिंह का मेरे ख्याल से फाइनल हो चुका है, मैक्सिमम सीटें कांग्रेस की तरफ से फाइनल हो चुकी है। तो जाहिर सी बात है jyoti khandelwal के कद को देखते हुए या यूँ माना जा सकता है कि कांग्रेस को कहां पर सबसे बड़ा झटका लग सकता है।
जी
देखिए, स्थानीय निवासी होने के नाते या जयपुर की मेयर रहने के नाते कांग्रेस इस बात को अच्छी तरीके से जानती है कि चार दीवारी के इलाके का, खासतौर पर हवामहल और किशनपोल का जो इलाका है, वहां पर परंपरागत जो जयपुर के रहने वाले लोग हैं उनका अच्छा खासा प्रभाव है। चाहे तो उसमें आप बृजकिशोर शर्मा को आप ले सकते हैं जो कांग्रेस में मंत्री रहे हैं, jyoti khandelwal को आप उसमें ले सकते हैं, मोहनलाल गुप्ता को आप उसमें ले सकते हैं, क्योंकि वहां पर सामाजिक सद्भाव के आधार पर, व्यक्तिगत संबंधों के आधार पर पोलिंग होती है। अब ऐसे में jyoti khandelwal वहां की स्थायी निवासी है, मेयर रही है, तो एक बड़ा नाम है, तो कांग्रेस सोच समझ के मेरे ख्याल से एक बड़ा चेहरा ही वहां पर उतारने की तैयारी में होगी।
जी
जी
जी बिल्कुल। इधर जोधपुर की बात करें तो जोधपुर में भी कांग्रेस को हिला दिया रविंद्र सिंह भाटी ने। क्या कुछ लग रहा है कि वोट बैंक पूरे BJP के खाते में जाने वाले हैं या फिर कांग्रेस के खाते में आएंगे? क्योंकि कहीं ना कहीं हमने कल परसों भी जब जांच की तो हमें मालूम हुआ कि कांग्रेस को लेकर जनता का मूड बिल्कुल साफ है कि वो कांग्रेस का ही साथ देने वाले। तो यहाँ क्या लग रहा है आपको?
देखिए, ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ रविंद्र सिंह भाटी के आ जाने से इतना बड़ा लॉस कांग्रेस को हो जाएगा, लेकिन BJP ने एक प्रकार से एक यूथ आइडेंटिटी के तौर पर मारवाड़ में एक अपना क्षेत्र तैयार किया है, जो विद्यार्थी परिषद से लगातार जुड़ा रहा है, छात्र संघों में लगातार भारतीय जनता पार्टी के काम देखता रहा है, तो एक नया क्षेत्र मारवाड़ में पैदा करने की तैयारी है रविंद्र सिंह भाटी के रूप में।
जी।
और रविंद्र सिंह भाटी ऐसा नहीं है कि सिर्फ हल्का फुल्का कोई चेहरा हो, व्यक्ति हो, यूथ में खासतौर पर उनका क्रेज है। अगर वहाँ से अध्यक्ष रहे तो जाहिर सी बात है युवाओं पर अच्छी खासी पकड़ उनकी है, तो भविष्य में जाकर के एक बहुत अच्छे राजनेता बनने के गुण उनमें देख पा रहे हैं। लेकिन इन सब के पीछे की जो चाल है, जो राजनीतिक जो चाल है, उसमें अशोक गहलोत को घर में घेरने की पूरी तैयारी है। यानी कि उन तमाम क्षेत्रों को एक्टिव किया जा चुका है BJP की ओर से, जो अशोक गहलोत को उनके घर में, खासतौर पर जोधपुर में यूं कहा जाए पूरे मारवाड़ में उनके लोगों को घेर सके। और यही चाल के आधार पर रविंद्र सिंह भाटी को BJP में आज औपचारिक रूप से, ऐसा नहीं है कि वो पार्टी में नहीं थे, लेकिन एक संगठनात्मक रूप से स्टूडेंट यूनियन के अध्यक्ष रहे हैं, उसका काम देखा है, एक औपचारिक रूप से भारतीय जनता पार्टी का काम आज से वो देखना शुरू करेंगे तो जाहिर सी बात है बड़ा नुकसान तो होगा। लेकिन एक ये मान के चले कि बिल्कुल क्लीन स्वीप हो जाएगा या ऐसा कोई बड़ा चमत्कार वहां पर हो जाएगा, ऐसा नहीं है, लेकिन एक घेरने की कवायद के तौर पर तमाम चालें खेली गई हैं। जी
बिल्कुल राकेश जी, एक आखिरी सवाल या फिर क्लोजिंग कमेंट हम आपसे लेना चाहेंगे। अभी आ, कुछ दिनों पहले अखबारों की तमाम मीडिया चैनलों की सुर्खियां भी बना था कि BJP और कांग्रेस दोनों के ही जो दिग्गज चेहरे हैं, जैसे वसुंधरा राजे हो गई, राजेंद्र राठौड़ हो गए, राज्यवर्धन सिंह राठौड़ हो गए, दिया कुमारी हो गई, कांग्रेस में बात करें मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हो गए, सचिन पायलट हो गए, कहीं ना कहीं गोविंद सिंह डोटासरा हो गए, उनके सामने अपना उम्मीदवार घोषित करना कहीं ना कहीं दोनों ही पार्टियों के लिए एक बहुत बड़ा सवाल था। जोधपुर विधानसभा सीट की बात करें, जैसे कि आपने कहा कि सरदारपुरा शहर से अशोक गहलोत आ रहे हैं, लेकिन जोधपुर उनका पूरा एक उनका एरिया रहा है, कहीं ना कहीं वो अपने बेटे को भी जोधपुर या फिर हो सकता है जयपुर की किसी सेफ सीट से वो उतारे, लेकिन जोधपुर में जैसा आपने कहा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को घेरने की पूरी तैयारी है, तो क्या लगता है अब आपको कि रविंद्र सिंह भाटी को अगर शिव विधानसभा से भी उतारते हैं, जो कि जिस सीट से वो लड़ना भी चाह रहे हैं, लेकिन अगर उन्हें जोधपुर की किसी सीट से उतारते हैं और उनके साथ साथ गजेंद्र सिंह शेखावत, जो कि पूरे इन पाँच सालों में हमने देखा है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और गजेंद्र सिंह शेखावत के बीच में एक लंबा वाक युद्ध चला है, क्या लगता है आपको गजेंद्र सिंह शेखावत और रविंद्र सिंह भाटी मिलकर जोधपुर में अशोक गहलोत का पूरा जो तिलिस्म है, उनका जो जादू है, वो तोड़ पाएंगे?
देखिए, मारवाड़ जो है, मारवाड़ की राजनीति को आपको समझना होगा। जोधपुर महाराजा के यहाँ से भी कई फरमान इस दौरान निकाले जाते हैं चुनाव के दौरान। हालांकि कांग्रेस का समर्थन लंबे समय तक उन्होंने किया है, लेकिन गढ़ से जो निकलने वाले फरमान होते हैं, खासतौर पर पुराने ठिकानेदार जो हैं, वहाँ तक फरमान अगर पहुँचता है पार्टी के फेवर में, भले वो BJP के फेवर में जाए या कांग्रेस के फेवर में जाए, तो वो एक
एक, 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 एक बात यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा आपको कि आपने भी देखा होगा, आप, अपन ने बात भी करी है इस बारे में कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जोधपुर महाराजा से मिलके भी गए और उनकी 15-20 मिनट की मीटिंग भी हुई।
मैं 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 उसी पे आ रहा था। तो मेरा ही मानना है कि जो पुराने ठिकानेदार हैं, पुराने जो राजपूत क्षत्रप हैं, जो रियासत काल के दौर से आज भी अपनी संस्कृति को, विरासत को साथ में लेकर के चल रहे हैं, वहाँ से अगर फरमान आता है तो जाहिर सी बात है उनका डाइवर्जन होना है। और राजपूतों का एक बाहुल्य वहाँ पर है। गजेंद्र सिंह शेखावत, रविंद्र सिंह भाटी, यूँ माना जाए कि एक जो मैं शब्द का इस्तेमाल दे रहा हूँ आपको, वो वाकई में एक अशोक गहलोत को उनके घर में घेरने की पूरी तैयारी है। भले ही आप अशोक गहलोत चूंकि बड़ा नाम ऐसा नहीं है कि सरदारपुरा से बिल्कुल क्लीन स्वीप भारतीय जनता पार्टी के फेवर में हो जाएगा, क्योंकि अशोक गहलोत का एक बड़ा ओहदा है, बड़ा कद है, है ना। मुख्यमंत्री को वहां से हराना आप अपने आप टेढ़ी खीर है, और अगर ऐसा होता है तो अपने आप में BJP की बहुत बड़ी जीत है। मुख्यमंत्री अगर चुनाव हारता है तो ये मान के चलिएगा कि पार्टी के खिलाफ इतनी जबरदस्त एंटी इनकम्बेंसी थी कि जिसको पार्टी नहीं समझ पाई, तो ये उसके बाद में मैसेज जाने वाला है। अशोक गहलोत इतनी आसानी से हार जाएंगे संभव नहीं है, लेकिन उससे लगती हुई जो सीटें हैं उन पर प्रभाव कितना मैक्सिमम दिया जा सकता है, राजपूतों के मैंडेट के जरिए, राजपूतों के क्षत्रियों के एक प्रकार से आदेश के जरिए, फरमान के जरिए, उनकी आपसी जाजम के जरिए कितने लोगों को BJP के फेवर में लाया जा सकता है, पार्टी का यही ख्याल है।
बिल्कुल दिव्या, जिस प्रकार से आपने सुना, राकेश जी का भी साफ तौर पर कहना है कि आने वाले विधानसभा चुनावों में जो सोशल इंजीनियरिंग की जिसके बारे में बार बार बात की जा रही है, BJP सोशल इंजीनियरिंग बिठाने में, बनाने में काफ़ी मास्टर अभी तक के परिणामों के हिसाब से या अभी तक के जो भी जोड़ बाकी हुए हैं उस हिसाब से काफ़ी हम कह सकते हैं सफल साबित हुई है।
जी।
और अब आने वाले कुछ दिनों में पता पड़ेगा कि क्या कुछ और हम कह सकते हैं कि कांग्रेस को घेरने में, आने वाले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को हराने में और एक बड़ा मैंडेट लाने में BJP क्या कुछ कदम उठाती है।
जी चलिए उमंग, आपका बहुत बहुत धन्यवाद तमाम मुद्दों पर जानकारी देने के लिए। आपने देखा कि किस तरीके से आज BJP में बड़े नेता शामिल हो गए हैं। ज्योति खंडेलवाल की बात करें, जितेंद्र सिंह की बात करें, रविंद्र सिंह भाटी की बात करें, तीनों ही अपने अपने क्षेत्र में बड़े नेता माने जाते हैं। ज्योति खंडेलवाल खुद एक बड़ा वोट बैंक अपने साथ लेकर चलती है। अब उन्होंने एक बड़ा झटका दे दिया है कांग्रेस को और सीधा सीधा BJP का दामन थाम लिया। BJP वाले तो बेशक इस फैसले से खुश नजर आ रहे हैं, तो वही दूसरी तरफ कांग्रेस का चेहरा भी शायद लटका हुआ दिखाई दे रहा है। वही बात करें जोधपुर की, तो जोधपुर में रविंद्र सिंह भाटी के पास भी एक बड़ा बड़ा वोट बैंक है, क्योंकि वो भी एक यूथ का चेहरा है, यूथ है, उनके पास भी एक अच्छा खासा अपना वोट बैंक है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए जुड़े रहिए Navtej TV के साथ। नमस्कार।